रिटाइड आईएस से हुई लूट में दो अरस्ट एक फरार पुलिस ने त्रुने तभियान के तहट लुटेटो तक महुंची रिटाइड आईएस प्रेम नरायन त्रुवेदी ने बदमासों से की सरी राह लूट क्राइम प्रांच सर्विलांस और इस्थानी पुलिस से ऑपरेशन में सफलता राजप्रताप सिंग और बाबू और छपरी और इंद कुमार और इंदेल अरेस्ट वारदात के बाद से सेबिश रिवास्तो और राहुल पुलिस गिरफ्त से दूर बदमासों के पास से असलहा समेट लूट का समान बेची हुई रिकम बरामद राजप्रताप सिंग और फबाबू और फचपरी के खिलाफ आंस एक्ट के तहद हुआ केस तर्थ 27 सितंबर को बाइक सवाल लुटेरों ने सेक्टर पी मिदिया था लूट की बार दात्वर्ट पुलिस अबसर खाना खा करके पुलिस अबसर नहीं थे बल्कि आईए सबसर थे वह खाना खा करके अपने घर के सामने गली में घूम रहे थे और चुकि वह वहां खाना खाने के बाद भूमते थे इसकी जानकारी जो वहां कांफ्लेक्स में उसके पास वाले कांफ्लेक्स में जो इंदल है लड़का इसको रहती थी तो यह उस दिन गटना के दिन यह सब पहले से एक अठा थे वह अपना खाना खाके जब भूमने गए तब तक यह लोग जो है वहां अपना प्लान बना लिये थे और उसमें से यह लड़का जो है दोड़ करके गया उनके साथ किसी सी टीविश पूटिज में भी आया हुआ है पहले चार तीन लोग जो है वहां अपना कर रहे थे उसकी वह एक लड़का उसके आस पास था जिसके बारे में हम लोग अभी जनकारी कर रहे है कि अभी वो संदे के दाइरे में है अभी हम उसके बारे में अभी उसको इसलिए फरार गोसित नहीं किया तो ये अपना इसमेशे एक लड़का भाग करके गया जो ये राज प्रताबुर बाबू इसने उनको कंदे से पकड़ करके चेन खीचा और दक्का मुगी करके गिरा दिया जिसके वजासे उनको चोटे आई वो पीजी आई में उनको एड्मिट कराना पुड़ा और अभी उनका इलाज चल लहा है चूंकि ये लगबग सतर साल के हैं प्रिम्राइद वेदी जी ये ये जनरली चीना जबती के बाद जो दक्का मुगी करके गिरा दिया उससे इसके ब् कर देने के प्रयास कर दिये ये मात्पूर गंबेरता इसकी बहुत ज़्यादा गंबेरता थी इसकी वजा से जो मुलिस कमें स्टेट की टीम जो है डिसीपी उत्तरी हमारी टीम विकास नगर की टीम और सभी अधिकारी जो है समिदन सिल्टा के सार इस पर शार लोग काम किया और सीसी टीवी के फुटेश से हमको मिल गया यह यह लोग जो है यहां तीन चाल लड़के जो दिख रहे हैं इन पर काम किया जाय तो डबलप हो सकता है सीसी टीवीज को डबलप करने से यह पता लगा कि एक बेक्ति इसका कहीं कहीं सम्मंद जो है इस कामप्लेक्स से जरूर होगा क्योंकि एक साथ अगर असंबल हो रहे हैं तो बिना सहारे के आदमी कठा नहीं होता है तो वह सहारे पर हम लोग पहुँचे के सहारा वहां का इंदल है जो ड्राइवरी का भी काम करता है और पीछे भी इसका क्रिमिनल इतियास है तो ऐसी इतितिते पे हम लोग इस पे को अभी हम लोग फरार बता रहे हैं वो लड़का अभी अभी वो फरार है उसके दब उसका जो भी उसकी भूमिका थी जो सारी चीजे तो अस्पष्ट हो गए यह लोग यहां से ले करके चैन ले करके और जा करके चिनहट में लड़का जो राज है यह वहां रुका वहां लोगों फिर असेंबली किया और उससंबली के माध्यम से जो जो चेन है लूटी हुए चेन उसका इन्होंने पैसा अपस में जो है बाटा बाई कि चेन ले करे जो लड़का फरार है वह तो यह ठीजी है डिच दिया विवारिक वेच दिया इतना फैसा दो बाद मेंदेना जो आपस में चार तीन लोग थे उन्होंने एक लड़का जो फरार है उसने कहा कि हम मोटा मोटी इतना पैसा इसको समझ करके हम दे दे रहे हैं आपस में बाकी हम इसको और बेच करके जो पैसा होगा और देंगे सब्सक्राइब नहीं यह क्या है कि एजो इंदल है इंदल और दूसरा जो क्या नहीं यह आपस में इनका मिलना जूलना पहले से था तो यह वहां पर यह जो जो आई यह सबसर्त थे जो चैन पहने के रोज घूमते थे इस पे इनकी नजर थी यह इसलिए इनका उस दिन का ति इनका रहने को आजदीक रहता है इस के इंदल के यह और यह जो है नसा भी करते है तो यह यह नसा भी रहने को जैसे नजीक रहता है दूसरा एक बीच में गाज़ा पीच भीच में पीट दूस सब्सक्राइब नहीं की गई लूट का सीधे सीधे मोटिव है एक आदमी साफ्ट टार्गेट है जो चेन पहन के घूम रहा है तो इनको इनका पीछे जैसे है कि इनका काम ही काम है कैसी से करना चूरी के मुकदमें पला भी है तो इनका हरकत जो है वो दूसरे के दूसरे के प्रपर्टी लेकर के लाव ले लेना है तो ऐसी स्थिति में उनके गले में रोज इनको दिखता था कि सोने के घूमते हैं तो बेसिकली असंबली पॉइंट में डिसकसन का मुद्दा भी यह था कि यह टार्गेट में लिया जा सकता है कि इस समय निकलेंगे प्लानिंग तो चार-पांच दिन प्लानिंग क्या था इन लोगों का आपस का वो तो चुकी निकलते दरोज उनका रोटीन वर्क था अब इस बात को पता इंदल को ही था तो इसलिए इसने असेंबली में कि ज्या कि यहां पर एक टार्गेट है इसको हम लोग लोग लुग चलाता है और जो मालिक है उनके बार मुद्व जानकारी भी कर रहे हैं कि मालिक ने जर्चुकी उनका उनका जो सीची टीवी में उनसे घटना इसमें साब साब दिख रहा है कि सबसे पहले चेन लूटने का प्रयास हो रहा है और बाद में धक्का मुक्य उनको जो रजिस्टेंस किया उसकी वह जास दक्का मुक्य हुई अगर साथली चेन लूट करके चला जाता और चेन ऐसे हलके से उठ जाती बिना उनके धक्का मुक्य के तो गिरा हो सकता उनको चोटना आती लेकिन उन्हों आप दाए जगड़ा नहीं है मोटिव चेन लूट ना था असलेह का उस प्रयोग नहीं किया गया है इस समय हुई है असलह इसके साथ परामत हुआ है असलेह को उससुम्य प्रयोग कंशा रखते हैं जो लोग इंके प्रात्मिक जिम्मेदारी है हम लोग कई बार आप देए झामे पुल इवादार को सी कि या जा हुडगोजीट दिया भलवा जारार कभ रहा हैं उवर एताथ...